Hello, SK Helping Hand Tutorials welcomes you. आज की जो हमारी कहानी की सीरीज़ की कहानी है The Fox And The Goat, चालाक लोमड़ी और बकरी की कहानी हमने सुनी है। कुएँ में किस तरीके से जो है लोमड़ी गिर जाती है, फिर वह किस तरीके से चालाकी से बकरी को मूर्ख बनाती है, वही कहानी है। तो इसको याद करने का तरीका आपको बता दिया गया है। फ्रेंड्स, ये जो कहानी लिखी गई है इस तरीके से, यह स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्हें अंग्रेजी पढ़ने में और याद करने में बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बहुत बार देखा गया है अंग्रेजी के अध्यापक भी नहीं होते हैं, बच्चे स्वयं के स्तर पर अंग्रेजी की पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो यह विशेषकर उन्हीं के लिए डेवलप की गई सीरीज़ है। आप ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने स्टूडेंट्स के साथ यदि आप टीचर हैं और इसे देख रहे हैं। The Fox And The Goat. Once a fox fell into a well. Well क्या होता है स्टूडेंट्स? कुआं। कुएं के अंदर फेल, फेल अर्थात गिर गई। Once a fox fell into a well, लोमड़ी जो है कुएं में गिर गई। He tried but could not get out. Tried but could not get out. उसने कोशिश करी परंतु वह बाहर आउट नहीं निकल सकी। A thirsty goat came by. Thirsty, thirsty का अर्थ होता है प्यासा। तभी वहाँ पे एक प्यासा बकरा आ गया। The goat thought the fox had gone down to drink water. Thought का अर्थ है सोचा। अब बकरे ने सोचा कि जो लोमड़ी है वह नीचे पानी पीने के लिए गया है, गई है। He asked, is the water sweet? अब उसने पूछा, is the water sweet? क्या यह पानी मीठा है? तो देखिए, जब हम किसी की कही हुई बात को वैसे का वैसा लिख रहे हैं कहानी में, तो आपको यहाँ पे पहले कॉमा और फिर यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा खुला और ये बंद का निशान अवश्य ही लगाना है, तो कॉपी में भी अवश्य लगाइएगा। He asked, is the water sweet? तो स्वीट का अर्थ होता है मीठा। उसने पूछा कि क्या पानी मीठा है? तो fox said, yes, it is very sweet, jump in and try it. अब लोमड़ी ने कहा, हाँ बहुत मीठा है, आ जाओ आ जाओ, नीचे आ जाओ और खुद कोशिश करो, खुद पी के देखो, यानी खुद चख लो। तो the fox said, yes, it is very sweet, jump in and try it. Try it का अर्थ, उसका तात्पर्य था चखो, तुम खुद चखो। Without thinking the goat jumped in. Without, without का अर्थ है बिना, थिंकिंग माने सोचना, बिना सोचे जो बकरा था वो अंदर कूद गया। जंप का अर्थ पहले बताया है कूदना, इन अंदर, तो जो बिना सोचे बकरा जो है अंदर कूद गया। The fox quickly, quickly jumped on the goat's back. अब लोमड़ी तो होशियार थी, उसने क्या किया, जैसे ही बकरा नीचे आया उसने उसके पीठ के ऊपर जंप लगाया और उसके ऊपर जंप लगा के वह सीधा दीवार के बाहर कूद गया। And leapt out of, out of the well, और फिर वह कुएँ से बाहर कूद गया। The fox quickly, quickly का अर्थ है जल्दी से।
Jumped on the goat's back back का यहाँ पे अर्थ है पीठ, एंड लीप्ड आउट यानी बाहर कूद गई, कुएँ से बाहर वो कूद गई। The foolish goat begged the fox to help him out. अब जो मूर्ख बकरी थी जिसने बिना सोचे समझे जंप लगाया, बेग्ड, बेग्ड का अर्थ होता है प्रार्थना करना, लोमड़ी से प्रार्थना करने लगी मुझे बाहर निकालो। But the fox went away saying, लेकिन लोमड़ी तो चलती बनी वहाँ से और कह के और गई, had you been intelligent enough you would not have trusted a stranger. Had you been intelligent, intelligent का अर्थ होता है चतुर। यदि तुम चतुर होती तो तुम इसके अंदर कभी भी कूदते नहीं एक अजनबी का भरोसा करके। The poor goat was left in the well, और जो बेचारी बकरा था वह उसके अंदर ही रह गया। तो फ्रेंड्स, इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? लुक बिफोर यू लीप, अर्थात कूदने से पहले झांक लें, आप देख लें, यानी कि किसी समस्या में पड़ने से पहले आप पहले देख लें कि उस समस्या के नतीजे क्या-क्या हो सकते हैं, उस कार्य के नतीजे क्या-क्या हो सकते हैं। पहले उन, उस कार्य के नतीजों पर आप फोकस कर लीजिए कि क्या-क्या इसका परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। तो यह जो कहानी है ये आपकी सहायता के लिए है। आप इसकी सहायता से ये कहानी बहुत ही सरलता से लिख सकते हैं। आपके लिए इसको शॉर्ट फॉर्म में कर दिया गया है। यहाँ से आप कहानी को देखिए और लिखिए। स्पेलिंग मिस्टेक्स मत कीजिएगा और पंक्चुएशन मार्क्स सही लगाइएगा। धन्यवाद। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा and do comment in the comment box. Next कहानी आपको कौन सी चाहिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। धन्यवाद।